नमामि सद्गुरुं शांतम सच्चिदानंद विग्रहम पूर्ण ब्रह्म परानंदम ईशम आलंदिवल्लभम। प्रिय शिक्षार्थियों, राष्ट्रीय मुक्त विद्यालयी शिक्षा संस्थान NIOS के स्टूडियो में आपका पुनः स्वागत अभिनंदन। मैं डॉक्टर चंदन कुमार मिश्र, सहायक आचार्य, श्री जगन्नाथ संस्कृत विश्वविद्यालय, पुरी, उड़ीसा से आप सबके समक्ष उच्चतर माध्यमिक कक्षा के वेदाध्ययनम पाठ्यक्रम के अंतर्गत तेईसवें पाठ के ब भाग प्रजापति सूक्त भाग दो के अध्ययन के लिए उपस्थित हूँ। इस पाठ में हम लोग प्रजापति के स्वरूप का अध्ययन, प्रजापति सूक्त के सार का अध्ययन करेंगे। विविध देवतानां स्मरणं ही एकस्यैव परमस्वरूपस्य स्तुत्यै क्रियमाणं भवति। तस्यैव परमपुरुषस्य एकः रूपः प्रजापतिः इति। युगान्ते संपूर्णा सृष्टिः पयसा समावृता भवति। तदा सर्वं बीजरूपेण तिष्ठति। ततः बीजात् यः पुनः देवता मनुष्यादि सृजति स एव हिरण्यगर्भः प्रजापतिर्वा। सृष्ट्यारंभे सः अग्निं सृजति, किंच प्रलयकाले समावृतं पयः स्वोदरि संस्थाप्य येन सृष्टिः पुनर्जायते। नूनं देवता मनुष्यादि चेतन जीवानां जड़वस्तूनामपि स एव स्रष्टा। तेषां स्वाधारभूतं योग्य भूमिभागमपि सः एव निर्माति। प्रजापतिः एव भूलोकं किंच द्युलोकं सृजति। प्रजापति के स्वरूप का प्रतिपादन करते हुए कहा जाता है कि विविध देवताओं के स्मरण रूप क्रिया, किसी भी देवताओं के स्मरण के लिए जो स्तुति की जाती है वह सब केवल एक परम पुरुष के स्तुति के रूप में ही होती है। वे सभी स्तुतियाँ उस परब्रह्म को ही प्राप्त होती हैं। उसी जिस परब्रह्म को सभी देवताओं की स्तुतियाँ प्राप्त होती हैं, उसी परम पुरुष का एक नाम प्रजापति है। शास्त्रों में कहा गया, आकाशात पतितं तोयम यथा यथा गच्छति सागरम सर्वदेव नमस्कारः केशवं प्रति गच्छति। ऐसा तो विविध देवताओं को के स्मरण के लिए किसी एक परम रूप में जो स्तुति की जाती है, वह परब्रह्म परमात्मा की स्तुति होती है और उसी परब्रह्म परमात्मा का एक रूप प्रजापति है। युग के अंत में संपूर्ण सृष्टि जल में समावृत हो जाती है और उसके बाद संपूर्ण जगत को पुनः सृष्टि बीज रूप के द्वारा किया जाता है। वह बीज स्वयं परब्रह्म के द्वारा विराट पुरुष के आकृति में बनाया जाता है। ततः बीजात यह पुनः देवता मनुष्यादि सृजति स एव हिरण्यगर्भा। उसी विराट पुरुष बीज रूप से जो पुनः देवताओं, मनुष्यों, पशुओं, नदियों, पर्वतों इत्यादि की सृष्टि करता है, वह ही हिरण्यगर्भ और वही प्रजापति हैं। सृष्टि के प्रारंभ में सर्वप्रथम अग्नि का सृजन किया जाता और प्रलय काल में समावृत जो जल है, उसको जो जिस जल में संपूर्ण सृष्टि प्रलीन होती है, ऐसे वह अपने जल को अपने उदर में स्थापित करके रखते हैं, जिस जल के द्वारा पुनः अग्रिम सृष्टि संभव होती है। निश्चित रूप से देवता, मनुष्य आदि चेतन जीवों के और जड़ वस्तुओं के भी सृजनकर्ता वे स्वयं परब्रह्म, परमात्मा, प्रजापति हिरण्यगर्भ स्वरूप हैं। और मनुष्यों इतना ही नहीं, केवल सृष्टि कर्म कर्म ही नहीं, अपितु जीवों के सृष्टि के पश्चात उनके आधारभूत, जीवों के आधारभूत उचित योग्य भूमि भाग को भी वही निर्माते, निर्माण करते हैं। प्रजापति ही द्युलोक एवं भूलोक का सम्यक सृजन करते हैं देवताओं और मनुष्य पशुओं इत्यादि के सम्यक रूप से निवास के लिए। पुनः प्रजापति ही न केवलं जगतः स्रष्टा, अपितु विश्वस्य धारकः अपि सैव। वर्तमानं भूतं भव्यञ्च सर्वं तमेव व्याप्य प्रवर्तते। सः सूर्यस्यापि धारकः, भास्करः अमुमेव आधारीकृत्य उदेति भासयति च। मनुष्याणां च जनन मरणस्य स एव प्रजापतिः नियन्ता, दिग्देवतामपि सः अधिपतिः। कहा जाता है कि प्रजापति न केवल संपूर्ण जगत का सृष्टिकर्ता, अपितु संपूर्ण विश्व का, विश्व को धारण भी करने वाले वह प्रजापति ही हैं। वर्तमान, भूत और भविष्य में होने वाले सभी शक्तियाँ, सभी शक्तियों में वह व्याप्त रहते हैं। वर्तमान, भूत और भविष्य के सभी पदार्थ उन्हीं में व्याप्त होकर के प्रवर्तित होते हैं। वह सूर्य का भी धारक है और भगवान सूर्य भी जो स्वयं उन्हीं परब्रह्म को आधार करके, आधार मान करके उसी परब्रह्म के आधार स्वरूप उदित होते हैं और संपूर्ण सृष्टि को प्रकाशित करते हैं। मनुष्यों के जनन और जनन अर्थात जन्म और मृत्यु सब उन्हीं के हाथों में नियंत्रित है। मनुष्यों के जन्म और मृत्यु को नियंत्रित करने वाले वह स्वयं प्रजापति परब्रह्म हैं। और इतना ही नहीं, उस प्रजापति को दिग्देवताओं के भी अधिपति के रूप में प्रतिपादित किया गया है। ऐतरेय ब्राह्मण के अनुसार एक बार इंद्र ने प्रजापति के समीप जाकर के प्रजापति से निवेदन किया कि हे प्रजापति, आप अपने महात्म्य को मुझे बतलाएँ। तो प्रजापति इंद्र से पूछते हैं कि तुम्हें मैं अपना महात्म्य बतला करके मैं क्या होऊँगा? तो इंद्र कहते हैं कि तुम यथावभाससे तथा भूत्वा, आप जिस प्रकार होना चाहते हैं, जैसा होना चाहते हैं, वैसा रहें, किंतु अपनी महिमा को मुझे बतलाएँ। तो ततः प्रजापति ही क इति नामना भी प्रसिद्धिम अगमत। उसी के पश्चात चूँकि प्रजापति ने इंद्र से पूछा था कि अपनी महात्म्य को मैं तुम्हें बता करके मैं क ऐसा हो जाऊँगा, तो इंद्र ने कहा आपकी जो इच्छा। पुनः प्रजापति उसी के समय से क के नाम से भी प्रसिद्धि प्राप्त किए। अर्थात वेदों में ककारः इत्युक्ते सब प्रजापति परमेश्वरः एव। पूर्व में हिरण्यगर्भ सूक्त में आपने पढ़ा था कस्मै देवाय हविषा विधेम, अर्थात प्रजापतये हविषा विधेम, प्रजापति के लिए हम लोग हवि प्रदान के द्वारा पूजन इत्यादि करें। वहाँ भी प्रजापति के लिए क शब्द की चर्चा प्राप्त होती थी। पुनः इस प्रजापति सूक्त के सार के विषय में कुछ चर्चा करते हैं। हिरण्मयस्य अंडस्य गर्भभूतः प्रजापतिः एव हिरण्यगर्भः इति स्तूयते। सृष्टि के आरंभ में हिरण्मय जो अंड था, बीज रूपी हिरण्मय अंड का अंड था, उसके गर्भ रूप में ही प्रजापति विद्यमान रहते हैं और अतएव उनका नाम हिरण्यगर्भ है। वे ही हिरण्यगर्भ के रूप में स्तुत्य होते हैं। मायाध्यक्षात् परमात्मनः संभूतः अयं प्रपंचोत्पत्तिं कुरुते इति पुनः प्रसिद्धिः। मायावियों के अध्यक्ष होने के कारण और मायावियों के जो प्रथम मायावी हैं, जो परब्रह्म हैं, उस परमात्मा से उत्पन्न होने के कारण यह स्वयं ही समस्त सृष्टि की रचना करते हैं, समस्त प्रपंच की उत्पत्ति करते हैं, ऐसा इनके बारे में प्रसिद्धि है। बहुधा वेदेषु विविधाः प्राकृतिक शक्तयः देवतारूपेण परिकल्प्य अस्माभिः स्तूयन्ते, परंतु अस्मिन् सूक्ते तथाविधं किमपि कल्पनादिकं नास्ति। यत्र प्रज्ञानं ऋषीणां सृष्टितत्त्वविषये प्रवर्तमानायाः जिज्ञासायाः अयं देवः आविर्भूतः इति कीर्त्यते।
वेदों में बहुत प्रकार से प्राकृतिक शक्तियों के रूप में विविध देवताओं की परिकल्पना करके हमारे द्वारा वे विविध देवताएँ हमारे द्वारा पूज्य होते हैं, परंतु इस सूक्त में ऐसा कुछ नहीं है। कल्पना की चर्चा इस सूक्त में नहीं की गई है। इस सूक्त में ऋषियों के विशिष्ट ज्ञान से सृष्टि तत्व के विषय में जो प्रवर्तित जिज्ञासा है, उसी जिज्ञासा के स्वरूप यह देव आविर्भूत होकर के स्तुत्य होते हैं। अर्थात ऋषियों के द्वारा सृष्टि तत्व को जानने के लिए इन ऋषियों ने उस परब्रह्म को साक्षात्कार किया था और सृष्टि तत्व के प्रवर्तक के रूप में वे पर हिरण्यगर्भ स्वरूप प्रजापति स्वयं ऋषियों के दिव्य चक्षुओं में आविर्भूत होते हैं। वेदादिषु बहुदेवतावादस्य वर्तमानादपि ते मंत्राः एकमेव अद्वितीयं देवं स्तुवन्ति। वेदों में विविध प्रकार के देवताओं की चर्चा आती है। इंद्र के रूप में अग्नि, मित्रा, वरुण, वायु, सूर्य, विष्णु, रुद्र इत्यादि विविध देवताओं की चर्चा वेदों में प्राप्त होती है। तथापि वे सभी मंत्र मूल रूप से एक ही अद्वितीय परब्रह्म परमात्मा प्रजापति के स्तुत्य होते हैं। उन मंत्रों के द्वारा विविध रूपों में देवतावाद प्राप्त होने के बाद भी उन सभी मंत्रों से एक ही अद्वितीय परब्रह्म की स्तुति की जाती है। उपनिषदि यथा एकम सद्विप्रा बहुधा वदन्ति इति श्रुतेः आत्मनः एकत्वं प्रतिपाद्यते, एवमेव प्रजापति सूक्तेपि इदमेव तत्त्वं प्रकाशितमस्ति। उपनिषदों में कहा जाता है एकम सद्विप्रा बहुधा वदन्ति, इस प्रकार वेद वाक्य उपनिषदों में प्राप्त होता है। इस वाक्य के द्वारा आत्मा की एकत्व का प्रतिपादन किया गया, अर्थात मूल परब्रह्म एक ही है, उसी एक सदात्म को विद्वानों के द्वारा विविध नामों से रुद्र, विष्णु, सूर्य, इंद्र, अग्नि, वायु, मरुत, मित्रावरुण इत्यादि नामों से उसी एक आत्म तत्व की स्तुति की जाती है। ऐसा प्रतिपादन एकम सद्विप्रा बहुधा वदन्ति इस मंत्रवाक्य के द्वारा किया गया है। उसी तत्व का प्रतिपादन प्रजापति सूक्त में भी उसी प्रकार से उस एक तत्व के विषय में किया गया है। तत्र बहुदेवतावादस्य उपयोगितायां संदिहानाः ऋषयः प्रजापतिमेव विश्वस्य सृष्टिकर्तारं स्वीकुर्वन्ति। वेदों में प्राप्त बहुदेवता विषय से बहुदेवताओं के उपयोगिताओं में संदेह करते हुए कोई इंद्र को स्तुति करता, कोई सूर्य को स्तुति के बारे में कहीं बतलाया गया, कहीं रुद्र की स्तुति है, कहीं विष्णु की स्तुति है। इस प्रकार विविध देवताओं की स्तुतियों के विषय में जो संदेहित ऋषि ऋषिगण हैं तो वे सभी ऋषिगण मूल रूप से, संपूर्ण रूप से प्रजापति को ही संपूर्ण विश्व के सृष्टिकर्ता के रूप में स्वीकार करते हैं और इस सूक्त के द्वारा उस प्रजापति का ही जो परब्रह्म हिरण्यगर्भ स्वरूप है, उसी बीज पुरुष की स्तुति करते हैं। प्रजापतिरेव चरकर्ति बरभरति संजहर्ति च जगेदम। प्रजापति स्वयं ही इस संपूर्ण सृष्टि को सृष्ट करता है, निर्माण करता है, परिपालन करता है, पोषण करता है और संहार भी स्वयं प्रजापति ही इस जगत का करते हैं। अयम यथा जलान्न प्रकृत्यादि प्रदानेन जीवनं प्रददाति, सृष्टिंच करोति, तथैव जगदिदं रक्षति, यथा समयं नाशयति च, तस्मात् अयं जगतः स्रष्टा, रक्षकः, संहारकश्च। यह जिस प्रकार यह प्रजापति जल, अन्न इत्यादि प्रकृति को प्रदान करके व्यक्ति का जीवन संचालित करता है, जीवन प्रदान करता है, सृष्टि करता है, उसी प्रकार इस संपूर्ण जगत का रक्षा भी वह प्रजापति स्वयं करते हैं और संपूर्ण जगत का संहार भी स्वयं प्रजापति यथा समय करते हैं। अतएव यह प्रजा, यह स्वयं प्रजापति इस संपूर्ण जगत के सृष्टा के रूप में, संरक्षक के रूप में और संहारकर्ता के रूप में स्तुत्य होते हैं। वह प्रजापति स्वयं धनेश्वर भी हैं, प्राणियों को धन देने वाले भी वही हैं, विविध प्रकार के धन संपदाओं के स्वामी भी वह स्वयं हिरण्यगर्भ ही हैं। इस प्रकार इस संपूर्ण Parjapati सूक्त में प्रजापति के विविध स्वरूपों का प्रतिपादन ऋषियों के द्वारा किया गया है। पांच मंत्रों का यह सूक्त वर्णित है। इस सूक्त में कहा गया, यद ब्रह्मांडे अस्मिन् यत्किंचिदपि दृश्यते तत्सर्वं प्रजापतिरेव अस्ति, यस्मात् पुरा किमपि न जातम् एव, यश्च सर्वाणि भूतजातानि आविर्बभूव स प्रजापतिरेव। अग्नि, आदित्य, वायु, शुक्र, ब्रह्म, ओंकारादि रूपैः सः प्रजापतिरेव व्याख्यातः प्रसिद्धश्च। किंचिदपि एवं पुरुषम ऊर्ध्वं न परिगृह्णाति। कहा गया कि इस ब्रह्मांड में संपूर्ण रूप से जो भी कुछ दिखाई देता है वह सब प्रजापति के स्वरूप ही है। यस्मात् पुरा किमपि न जातम, उस प्रजापति से पूर्व में कोई भी तत्व उत्पन्न नहीं हुआ। जितने भी प्राणिजात हैं, जिन, जितने भी जीव जगत हैं, जितने भी जीव जगत उत्पन्न हुए हैं, वे स्वयं सब प्रजापति के स्वरूप में हैं। अग्नि, आदित्य, वायु, शुक्र, ब्रह्म, ओंकार इत्यादि सभी रूपों के द्वारा उस प्रजापति की ही चर्चा की गई है ग्रंथों में। वह प्रजापति ही इन सभी रूपों में प्रसिद्ध है। और किंचिदपि एनम पुरुषम ऊर्ध्वं न परिगृह्णाति, इस विराट पुरुष के ऊपर, विराट पुरुष के प्राक, विराट पुरुष के ऊर्ध्व कुछ भी ग्रहण करने योग्य नहीं है। अर्थात विराट पुरुष के प्राक कोई परिकल्पना नहीं की जा सकती। यह विराट पुरुष ऊपर से ग्राह्य नहीं है, अंतःग्राह्य है। इस विराट पुरुष का साक्षात्कार अपने अंतःकरण के द्वारा किया जा सकता है।
सर्वे निमेषाः कालविशेषाः प्रजापति पुरुषात् अधिपुरुष सकाशात् जज्ञिरे। तस्य पुरुषस्य प्रतिमानं किंचिद वस्तु नास्त्येव। स हि वेदः एष हि वेदः सर्वाः प्रदिशि व्याप्य स्थितः। एतस्य प्रथमोत्पत्तिः सुप्रसिद्धा एव। गर्भमध्ये स एव तिष्ठति, जातोपि स एव जनिष्यमाणः। इत्थं स प्रजापतिः प्रजया संरराणः त्रीणि ज्योतींषि रवि इंदु अग्निरूपाणि सेवते। कहा गया कि जितने भी निमेष हैं, जितने भी काल विशेष हैं, भूत भविष्य वर्तमान, वे सभी काल विशेष प्रजापति परब्रह्म पुरुष के ही अधिकार से उत्पन्न होते हैं। उस विराट पुरुष से ही सभी काल विशेषों की उत्पत्ति होती है। वह विराट पुरुष स्वयं सर्वव्याप्त है और उसका कोई प्रतिमान, कोई वस्तु अन्य में नहीं है। वह स्वयं ही सर्ववेत्ता है, सबको जानने वाला है और सभी दिशाओं में व्याप्त होकर के रहता है। इसकी प्रथमोत्पत्ति सुप्रसिद्ध है कि वह हिरण्य गर्भ के रूप में प्रथमोत्पन्न हुआ था और गर्भ मध्य प्राणियों के गर्भ के मध्य में वह प्रजापति स्वयं विद्यमान रहता है। वह प्रजापति उत्पन्न होने पर भी उत्पन्न अग्रिम रूप से उत्पन्न होने वाला है। कहा गया जातः अपि सएव जनिष्यमाणः। जातः इत्युक्ते उत्पन्नः, जो जन्म ले लिया, जन्म ले लिया ऐसा होने पर भी वह पुनरपि जन्म लेने वाला होता है। इत्थम इस प्रकार वह प्रजापति प्रजाओं में रहता हुआ, प्रजाओं में रमण करता हुआ, प्रजाओं के द्वारा सर्वत्र रमण करता हुआ, सूर्य, चंद्र और अग्नि के रूप में सभी लोक में सेवित होता है, सभी लोक में प्रपूजित होता है। इस प्रकार आपने प्रजापति सूक्त के संपूर्ण पाठ का अध्ययन किया। धन्यवाद।